रादे रादे दोस्तों वास्टेव सफोरोम चेनल में आज सभी दोस्तों का माता बेनों का स्वागत हैं दोस्तों भगवान सिवजी को जगत पिता का जाता है अगर संतान कोई भी दुखी होती हैं तो माता पिता को अच्छा नहीं लगता कोई भी माता पिता नहीं चाहता कि उसकी संतान दुख्योग दोस्तों कर सामन के महीने में सिर्व लिंग से ये वस्त उठा लेकर के आ जाएं तो निश्यत रूप से परवार में प्रेम बरता हैं पती पत्नी में प्रेम बरता हैं और पती अपनी पत्नी को मान सम्मान देता है। पती पत्नी में अगर किसी भी प्रिकार का मन मुटाब हैं तो वो मन मुटाब मतबेर भी दूर हो जाता हैं। केवल पत्नी को सामन के महिने में या किशी भी महिने के संबार को इस उपाय को करना हैं, इस उपाय में करना हैं कि सब प्रतम जब भगवान शिवजी के मंदिर में जाएं तो एक नार्यल लेकर के जाएं और जाकर के शिवलिंग पर आपको नार्यल पूजा के साथ मिचड़ा देना हैं उसके बाद में सिव लिंग पर चड़े हुए 21 दाने चावल के उठा लेने ही चावल के दाने जो होते ही इन अक्षत अनपूना का शुरूप माना जाता है चावल के 20 दाने उठा लें और अपनी मनों कामना बोलें इसके साथ में 5 बेल पत्र के पत्ते भी उठा ले इन्हें लेकर के आजाए और घर आकर के भगवार सिव जी का ध्यान काते हुए बेल पत्र के पत्तों में से एक बेल पत्र का पत्ता जो है अपनी पती की तक्या के नीचे एक बेल पत्र का पत्ता जो है आप पती के कपड़ों में कहीं भी रख दें या पती के फोटों के सा जो दो बेल पत्र के पत्ते बच्चे ही उन बेल पत्र के पत्तों को आप पीस लें और उनको पीस करके खाने में मिलाकर के पती को दे दें इसके साथ जो चावल के दाने ही उनको भी आप एक दाना रोज अपने पती का नाम लेकर के कि मेरा पती मेरे बस में हो आपको खाना है 21 दिन में आपको एक एक दाना करके 21 दिन वो चावल के दाने खाने ही इस तरह से केबल आप 21 दिन ये उपाय कर लेंगे जैसे जैसे चावल का दाना पती का नाम लेकर कि आप खाते जाएंगी बैसे ही पती का आपके पती प्रैम बढ़ेगा और पती का चूक बची करन होगा दोस्तों ये अजमाय हुआ सिप पुरान का उपाय है आप इसे जरू करें वीडियो को लाइक करें, शेर करें चैनल को सबस्काइब करें आप सभी को रादे रादे